आइए हम पहले समझते हैं कि IUI तकनीक की ज़रूरत किन कपल्स को रहती है। जिन कपल्स में महिला की रिपोर्ट नॉर्मल हो और पति के sperm count 10 to 15 million पर एमएल हो, वे पेशेंट IUI तकनीक के द्वारा गर्भधारण के लिए कोशिश कर सकते हैं। नेचुरल pregnancy में अंडाशय में से अंडा निकलकर फेलोपियन ट्यूब में आता है। इन दिनों में संबंध बनाने पर स्पर्म के द्वारा fertilization फेलोपियन ट्यूब में ही होता है और अगले चार से पाँच दिन तक fertilization के बाद एम्ब्रियो वहीं पर डेवलप होने के बाद वो गर्भाशय में जाकर चिपकता है और पूरे नौ महीने गर्भाशय में उस भ्रूण का विकास होता है। IUI तकनीक में हम इंजेक्शन्स और दवाइयों के माध्यम से अधिक अंडे बनाने के लिए दवाइयाँ देते हैं और उन पर अंडों की ग्रोथ पर सोनोग्राफी के द्वारा नज़र रखी जाती है। जब अंडा परिपक्व हो जाता है तो ट्रिगर इंजेक्शन दिया जाता है, जिससे अगले 24 से 36 घंटे में अंडाशय में से अंडा निकलकर फेलोपियन ट्यूब में आ जाता है और इस दौरान पति का सीमन सैंपल लेकर उसमें से सीमन को वॉश करके अच्छी क्वालिटी के स्पर्म को इंजेक्शन में लेकर कैथेटर के द्वारा महिला के गर्भाशय में इंजेक्ट किया जाता है। ऐसे देखा जाए तो नेचुरल pregnancy और IUI में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है। IUI में केवल स्पर्म का को गर्भाशय में पहुंचाने का काम इंजेक्शन या कृत्रिम तरीके से कैथेटर के द्वारा किया जाता है। IUI तकनीक यूज़ करने के बाद में भी फेल होने के कुछ कारण हो सकते हैं, जिनमें यह है कि IUI तकनीक में हम जो अंडे बनाने के लिए दवाई देते हैं, वे अंडे अंडाशय में से निकलने के बाद ट्यूब में आए हैं या नहीं, इसकी जानकारी हम नहीं प्राप्त कर सकते हैं। और अगर अंडाशय में से अंडे ट्यूब में आ भी जाएं तो उनका fertilization हुआ है या नहीं, इसकी जानकारी हम नहीं प्राप्त कर सकते हैं। कैथेटर के द्वारा स्पर्म का इंजेक्शन हम गर्भाशय में दे सकते हैं, लेकिन स्पर्म मूव करके ट्यूब तक fertilization के लिए गए हैं या नहीं गए, इसकी जानकारी हमें नहीं प्राप्त हो सकती है। fertilization अगर हो भी जाए तो एम्ब्रियो की क्वालिटी अच्छी है या नहीं, इसके बारे में हम जानकारी प्राप्त नहीं कर सकते हैं। स्पर्म की क्वालिटी, अंडे की क्वालिटी और गर्भाशय की रिसेप्टिविटी में अगर कमी हो तो IUI असफल हो सकता है। IUI की सफलता महिला की उम्र पर भी निर्भर करती है, साथ ही साथ स्पर्म की क्वालिटी और अंडे की क्वालिटी पर भी निर्भर करती है। अगर कपल्स के दो से तीन ivf ट्राई करने के बाद में भी सफलता नहीं मिलती है तो उन्हें एडवांस टेक्निक द्वारा ivf तकनीक को यूज़ करते हुए pregnancy के लिए कोशिश करनी चाहिए।